पतिया नतिया पटना बा देवरा ढोरी चटना बा। ढोरी चटना देवरा वाला गाना आपका वायरल हो रहा है और आप खुश हो गए पूरा।
हम खुश नहीं हो रहे हैं। ढोला
इसमें देवरा कहाँ से आ गया? देवरा चाटता है वो फल।
तो तो देवरा ही तो हम अब एक आप भी तो देख के ही आए हैं तो आप भी अश्लील हैं।
हम अश्लील क्यों? अच्छा मतलब आप खुद अश्लील हैं तो मुझे भी अश्लील बना दीजिए।
तो आप ही कौन?
अगर आपका गाना इतना शुद्ध है, इतना अच्छा गाना है तो मेरे सामने गा के सुनाइए और अपनी बहन के सामने गा के सुनाइए।
गाँव में गा के कोई जाता है कि खेसारी लाल?
घघरी में प्रेम नगरी ये क्या है?
घघरी में प्रेम नगर पहले ढोढ़ी के मतलब तो समझे लोग तब ना हम बताएँगे कि ढोढ़ी का मतलब हम क्यों सुनाएँगे आपको?
हाँ ढोरी का मतलब क्या है?
अगर सर्च करना है यूट्यूब पे सर्च करिए सुनिए। हम क्यों सुनाएँगे?
बहन के सामने आप नहीं सुना सकते हैं गाना, इसीलिए आप नहीं सुना रहे हैं।
मैं मैं क्या
हमारे साथ भोजपुरी के एक ऐसे राइटर हैं जिन्होंने अश्लीलता की सारी हदें पार कर दी हैं। इनका अभी एक गाना आया है देवरा ढोरी चटना बा। इनसे हम काफी सवाल करेंगे और अश्लीलता को आ, और शर्म को तार तार इन्होंने कर दिया है। नाम है इनका पीके आर्यन। सबसे पहला सवाल रहेगा कि आ, पतिया नतिया पटना बा और देवरा ढोरी चटना बा, ये क्या है?
गाना है?
गाना है।
हाँ तो
इस तरीके का गाना कहाँ बजता है?
हर जगह बज रहा है बिना बजे थोड़ी अब चौदह मिलियन पंद्रह मिलियन चल रहा है।
खुश हैं चौदह मिलियन पंद्रह मिलियन जा रहा है तो
खुश ट्रेंडिंग में चल रहा है चार नंबर पे अब बताइए हम क्या कर सकते हैं।
मतलब आ, पतिया नतिया पटना बा देवरा ढोरी चटना बा। ढोरी चटना देवरा वाला गाना आपका वायरल हो रहा है और आप खुश हो गए पूरा।
हम खुश नहीं हो रहे हैं। ढोड़ी पहले ढोढ़ी के मतलब तो समझे लोग तब ना हम बताएँगे कि ढोढ़ी का मतलब हमारे गाँव में डेहरी को भी ढोढ़ी बोलते थे।
हाँ ढोरी का मतलब क्या है? हम्म।
अभी भी अभी हाँ काहे नहीं चाटता?
तो डेहरी कोई चाटता है? डेहरी चाटने का चीज है?
डेहरी चाटता है लोग। गाटक एक होता है कोल का पेड़ उसमें काला फल लगता है उसको खाने से मुँह से बदबू आता है तो उसके लिए चाटता है लोग कि बदबू चला जाए।
हाँ। हाँ, तो इसमें देवरा कहाँ से आ गया? देवरा चाटता है वो फल।
तो तो देवरा ही तो हम अब एक और लड़की क्या बोलेगी कि वो मैं नाम धके थोड़ी बुलाएगी। मैं अगर उसका देवर हूँ तो उसको मेरा नाम धके बुलाएगी।
हम्म मतलब वो ये जो आपने गाना गाया है इसमें इस गाने को आपने इस तरह से संबोधित किया है कि एक भाभी बोल रही है अपने देवर को कि देवरा ढोरी चटना बा।
हाँ लेकिन
ये ढोरी चटना, लहंगा, घाघरा, चोली, ये सब क्यों आ रहा है आपके गाने में?
हमारे गाने में इससे अच्छे अच्छे
अब भोजपुरी को बहुत अच्छा भाषा माना जाता है और आप लोग भोजपुरी को तार तार कर रहे हैं।
हम ही लोग कहाँ कर रहे हैं? माने पब्लिक पागल थोड़ी है कि जो सुन रही है बजा रही है।
हम्म।
हम हम हमारा काम है लिखना हम लिख दिए। हमारे दुकान में और सारी चीज़ अगर एक दुकानदार होता है मिठाई का दुकान किया हूँ तो मेरे पास तरह तरह की मिठाइयाँ होंगी।
हम्म। हम्म।
खाना आपको क्या है आप पसंद करिएगा ना।
हम्म।
मेरे पास भजन भी एक से एक मैं लिखा हूँ कहाँ कोई बजाता है?
हम्म।
लोकगीत अच्छा अच्छा लिखा हूँ सैड सॉन्ग अच्छे अच्छे लिखा हूँ कहाँ कोई बजाता है?
हम्म। मतलब ठान लिया है लिखेंगे तो अश्लीलता ही लिखेंगे।
क्यों लिखेंगे? आप सुनबे मत करिए अश्लीलता भजन तो कभी
आप परोसिए मत ना समाज में। अगर आपके अंदर कला है तो आप अश्लीलता मत सम, परा, समाज में परोसिए।
अश्लीलता हम समाज में परोस नहीं रहे हैं। जो लोग इससे भी बड़े बड़े अश्लील है कहाँ कोई जाता है कि खेसारी लाल?
हम्म। घगड़ी में प्रेम नगरी ये क्या है?
घघरी में प्रेम नगरी आप
घगड़ी चोला ये सब क्यों आता है आपके गाने?
घघरी आप समझे ही नहीं।
हाँ बोलिए।
झारखंड में सर्च करिए, मैप पे सर्च करिए घघरी कहाँ है, आपको बताए।
आप बिहार में है ना? आप भोज भोजपुरी गाना गाते हैं ना?
हाँ क्यों झारखंड में भोजपुरी में घघरी के बारे हम नहीं जानते हैं कि किसे बोलते हैं।
भोजपुरी में घगड़ी किसे बोलते हैं? हाँ तो आपने कैसे लिख दिया?
हम हम लिखे हैं घघरी एक जगह का नाम है, झारखंड में है। आप उसको मैप में सर्च करिए, अगर नहीं मिलेगा तो बोलिएगा।
हम्म।
नहीं मिले
कुछ भी मतलब बिना लॉजिक का कुछ भी बोल दो।
बिना लॉजिक का कैसे बोल देंगे?
मतलब कुछ भी एक दिन इन्होंने आ, बैठ के सोचा होगा रात में कि मीडिया वाला ये सवाल करेगा तो उसका क्या जवाब देना है वही सोच समझ के सारी बातें बोल रहे हैं।
आप सारे मेरे जो डबल मीनिंग के गाने हैं वही आप लोग लेके आ रहे हैं। कभी को, कोई
अरे मतलब ये स्वीकार भी करते हैं कि मैंने डबल मीनिंग गाना गाया है।
गाया नहीं है, लिखा है और और लिखते आ रहे हैं, लिखेंगे आगे भी, आगे भी लिखेंगे।
हाँ लिखा है लिखा है। हाँ आगे भी लिखिएगा।
पब्लिक का पसंद है तो पब्लिक
घर में तो माँ बहन होगी।
हाँ होगी, सब सुनते हैं, कौन नहीं सुनता है बताइए।
सुनती है गाने?
क्या क्या आप नहीं आप बिना सुने तो आए नहीं हैं।
हम्म अच्छा मैं मैं आपकी बहन हूँ। अच्छा मैं अभी आपकी बहन हूँ ठीक है?
ठीक है, हाँ कौन सा गाना सुना है?
आप मेरे भाई हैं। गाना सुनाइए। ये ढोरी चटना वाला गाना सुनाइए।
आप सुने नहीं हैं?
नहीं अभी सुनाइए।
अभी क्या सुनाएंगे?
अभी सुनाइए।
अभी क्या सुनाएंगे?
अभी हम बहन है ना आपकी सुनाइए बहन के सामने गाना।
तो अभी हम हम क्यों सुनाएंगे आपको? अगर सर्च करना है यूट्यूब पे सर्च करिए, सुनिए। हम क्यों सुनाएंगे?
बहन के सामने आप नहीं सुना सकते हैं गाना इसीलिए आप नहीं सुना रहे हैं।
मैं मैं क्या मेरी बहन यूट्यूब नहीं चलाती है?
तो आप बहन के अगर आपका गाना इतना शुद्ध है इतना अच्छा गाना है तो मेरे सामने गा के सुनाइए और अपनी बहन के सामने गा के सुनाइए।
आप नहीं चलाते हैं? कौन गाँव में गा के क्या सुनाएंगे? जब डीजे बजता है तो कान लोग बंद करके नहीं चलता है, सब लोग सुनता है और सब लोग उस पे नाचता है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि हम लिख दिए हैं तो हमारे ऊपर
आपका काम है बंद स्टूडियो में अश्लीलता से भरा हुआ गाना रिकॉर्ड कर लेना और डीजे पे बजवाना।
डीजे पे कौन बजाता है? मैं।
पब्लिक आपने रिलीज़ किया है तब ना पब्लिक बजा रहा है।
पब्लिक क्यों बजा रहा है? पब्लिक को रोके हैं आप? पब्लिक पब्लिक को जाकर रोकिए कि ये गाना क्यों बजा रहे हैं आप, भजन क्यों नहीं बजा रहे हैं?
पब्लिक पब्लिक को पब्लिक अगर आपको जिस तरह से अभी आप
आपके घर में शादी होगी तो आपके घर में हनुमान चालीसा बजेगा? नहीं बजेगा, नहीं बजता है, नहीं बजता है।
बिल्कुल बजेगा बिल्कुल बजेगा।
बिना गाली गलौज के शादी नहीं होता है।
कौन सी संस्कृति को आप दर्शा रहे हैं कैमरा में?
आ, आप आप मिथिलांचल से है ना?
ये लोग मिथिलांचल से हैं।
मिथिला में गाली नहीं होता है। शादी में जाते हैं लोग तिलक चढ़ाने के लिए तो गाली नहीं होता है।
तो इस तरह इस तरह का गाड़ी होता है ढोरी चटना बा देवरा ढोरी चटना बा घगड़ी में नगरी ढोरी छील दा इस तरीका।
उससे भी गंदा गंदा उससे भी गंदा गंदा गाली होता है। वहाँ तो अश्लील का सारा हद पार कर दिया जाता है। भा भाभी माँ के समान कैसे होती है?
भाभी माँ के समान नहीं होती है।
भाभी को माँ बोल माँ माँ के जगह पर भाभी को रख सकते हैं आप?
आप नहीं रखते अपने भाभी को माँ की।
लक्ष्मण तो आप लक्ष्मण जी हैं, आप लक्ष्मण जी हैं, मानते हैं?
सुनिए ना आप आप नहीं आप सनातन धर्म को मानते हैं। एक मिनट चुप हो जाओ चुप हो जाओ।
भाभी को माँ मानते हैं? भाभी को माँ मानते हैं तो माँ के जगह पे भाभी को रख सकते हैं, भाभी के जगह पे माँ को नहीं, नहीं।
बिल्कुल सब भाभी को माँ मानता है। सुनिए ना आप अपनी भाभी का ढोरी छीलते हैं आप अपनी भाभी का ढोरी चाटते हैं।
तो क्यों नहीं चाटते हैं?
हाँ हम
भाभी को माँ मानते हैं फिर?
हम भाभी भाभी को हम भाभी को माँ मान ही नहीं सकते।
आप भाभी को जब माँ नहीं मानते हैं तो भा, अपनी भाभी के साथ आप ऐसा कर सकते हैं ढोरी चाटने वाला काम?
हम भाभी को कभी माँ नहीं मान सकते, क्योंकि भाभी माँ नहीं हो सकती है।
तो इस ये, देखिए ये बोल रही हैं ये बोल रहे हैं अभी मेरा गुस्सा बिल्कुल हाइपर हो गया है। क्या से क्या बोल रही हूँ समझ से बाहर है ये अभी बोल रहे हैं कि भाभी को मैं माँ मानता नहीं हूँ इसीलिए दूसरों की भाभी को भी माँ नहीं मानूँगा अश्लील से अश्लील गाना गाऊँगा।
क्यों गाऊँगा? अब भजन के लिए कभी आए हैं मेरे पास? दो हज़ार से ढाई हज़ार गाने हैं मेरे। कभी एक बार भी आए हैं कि भजन आप आपने बहुत अच्छा भजन लिख दिया है आ, अच्छा लग रहा है इसको हम प्रमोट करेंगे।
आप आप
कभी आए हैं? नहीं आए।
आप एक पे एक भजन गाइए लोग आएगा आपके पास आएगा लोग।
कभी सैड सॉन्ग नहीं आता है लोग नहीं आता है लोग। आता तो मेरा आज स्थिति ये नहीं होता।
हम्म क्या स्थिति है आपके?
क्या स्थिति नहीं है? आप एक एक गाना उठा लिए और चले आए कि चलिए इस पे हमारा वो हो जाएगा अश्लील लिख दिए हैं वो कर दिए वो कर दिए। कभी एक बार अभी उसी ट्रैक पे पटन देवी गाना आया है।
अच्छा आपको
आप कई बार आए हैं पूछे हैं कि उस ट्रैक पे जो पटन देवी गाना है आप अच्छा लिखे हैं इस तरह का लिखे हैं।
हम्म हम्म अगर आपकी गायकी में या फिर आपके कलम में दम रहेगा तो आपके पास पब्लिक आएगी, वो मीडिया वाला हो या आम जनता हो, वो आपको देखने के लिए आएगी।
कभी पूछे हैं? नहीं पूछे हैं। हम्म। आज तक दस साल से क्यों नहीं आया लोग?
आप अच्छा इसीलिए आप अश्लीलता पे उतर गए।
तो असल क्यों? इससे पहले मेरे गाने उस तरह के नहीं हैं?
हम्म किस तरह के गाने?
इससे पहले भी उस तरह के गाने हैं जो अभी आप बता रहे हैं।
अश्लील वाले गाने पहले से भी हैं।
अश्लील कैसे हैं? और पब्लिक पागल है कि अश्लील गाना बजाएगी?
हम्म हम्म
पब्लिक पागल नहीं ना है? आप बोल रहे हैं कि अश्लील है अश्लील है कैसे अश्लील है बताइए हमको। जब क्या दो करोड़ ढाई करोड़ लोग देखे हुए अश्लील लोग हैं?
अश्लील नहीं है आपका गाना। बिल्कुल अश्लील लोग हैं। जो लोग देखे हैं वो पूरे अश्लील लोग हैं।
तो क्यों? तो आप भी तो देख के ही आए हैं।
और आ, आप अस, उस अश्लील का मुद्दा है।
तो आप भी तो देख के ही आए हैं तो आप भी अश्लील हैं।
हम अश्लील क्यों? अच्छा मतलब आप खुद अश्लील हैं तो मुझे भी अश्लील बना देने।
तो आप भी तो बोल रहे हैं कि जो देखा है वो अश्लील है तो आप बिना देखे तो नहीं आएँगे।
अब देखिए ये क्या बात हुई? मीडिया वाला हर कोई देखता है और मीडिया वाला का काम है आपसे सवाल करना।
तो फिर तो मीडिया वाला का काम काम है सवाल।
आप इसका मतलब ये नहीं कि मीडिया वाले को अश्लील बोल दीजिएगा।
नहीं सवाल करिए ठीक है।
हाँ।
भजन के लिए भी सवाल करिए।
हम्म।
क्यों नहीं गए कभी? आज तक इतना दिन से भरत शर्मा के पास कोई गया है कि आपका गाना क्यों नहीं बज रहा है?
हम्म। हम्म।
गोपाल राय के पास गया है?
हम्म।
मदन राय जी के पास गया है?
हम्म। देखिए बात इतनी बात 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 इतनी सी है कि अगर आपके कलम में दम होगा ना तो लोग आपके पास आएगा लेकिन उस कलम से आप गंदगी मत फैलाइए ना।
अमित सिंह अमी एमी है इतना अच्छा गाते हैं कोई जाता क्यों नहीं है उनके पास? हम नहीं फैला रहे हैं।
गंदगी फैला रहा है लोग इसलिए आ रहा है आपकी कलम में दम नहीं है।
हम्म। तो कलम में दम नहीं है तो आप आखिर आप लोग आ काहे रहे हैं? हमको ये समझ में नहीं रहा।
आ इसलिए रहे हैं क्योंकि आपने अश्लीलता परोसा है समाज में।
नहीं नहीं आपको लग रहा है अश्लील है?
अच्छा ये बताइए कैमरे पे ये बता दीजिए ये बंद कीजिएगा या नहीं?
क्या चीज़?
ये जो गाय हैं ढोरी चटना घघरा चोली।
हम हम आपको पहले ही पहले भी बोले हैं और अब भी बोल रहे हैं कि हम हर तरह के काम करेंगे।
हाँ।
जिस तरह का हमको पब्लिक डिमांड करेगी उस तरह का हमको पब्लिक का एंटरटेन कराना होगा।
अच्छा पब्लिक अगर बाइकआउट कर दी एक तरह से बाइकआउट कर दी जैसे बॉलीवुड का बाइकआउट हो रहा है कभी नहीं करेंगे।
तो नहीं लिखे तो कभी नहीं करेंगे इस तरह। नहीं। अगर पब्लिक बोल देगी कि इस तरह के गाने मत मत लिखो, हम नहीं बजाएँगे, हम भजन बजाएँगे, हम सैड सॉन्ग बजाएँगे, तो हम क्यों लिखेंगे इस तरह का गाने?
हम्म।
हमको क्या ज़रूरी?
हम्म मतलब सारा आपका इसमें कोई दोष नहीं है, दोषी इसमें पब्लिक है।
पब्लिक का दोष कैसे मान लें? आप आप बोल रहे हैं कि पब्लिक
आप तो बोलते हैं कि पब्लिक बजा रहा है तो पब्लिक ही ना दोषी होगा।
तो पब्लिक पागल नहीं है कि अश्लील गाना कहीं ले जाकर पब्लिक बजाएगी।
हम्म।
पब्लिक अश्लील ऑर्केस्ट्रा में गाना बजता है तो ऑर्केस्ट्रा में सब लोग सुनता है ना।
हम्म।
तो पब्लिक पागल है कि अपने गाँव में ले जाकर ऑर्केस्ट्रा बजा रहे हैं। क्या उस जो लोग बजा रहे हैं उनके घर के लोग नहीं सुनते हैं? सब लोग सुनते हैं।
हम्म।
तब इसका मतलब कि सब लोग अश्लील हो गया।
अच्छा दो लाइन गा के सुना दीजिए, कौन सा गाना है आपका ढोरी चटना वाला, जरा लोग भी सुन लें।
यूट्यूब पे सर्च कर लिए पतिया नतिया पटना बा, सब लोग सुन लेंगे जिसको सुनना होगा।
आगे पतिया नतिया पटना वा आगे देवरा ढोरी चटना बा।
हम देवरा ढोड़ी चटना बा।
अच्छा एक सवाल रहेगा, किस देवर को देखे हैं ढोरी चाटते हुए?
आप आपको हम क्या बताएँगे कि आप देवरा ढोड़ी चटना बा, आप अभी आपको तो माइक मिल गया है, आप आ गए सवाल करने के लिए, लेकिन गाँव में जि, जिस तरह की बातें होती है, कभी गाँव में जाइए और जो डीजे पे बजा रहे हैं उससे पूछिए।
हाँ। हाँ, बिल्कुल आएँगे सवाल करने के लिए। हम्म। हम्म। आपका ऐसा कौन सा गाँव है जिसमें इस तरह की बातें होती हैं कि देवर ढोरी चाटता है?
हर जगह होता है, कहाँ नहीं होता है।
ऐसा कौन सा बात?
बिहार के हर कोना में देवर भाभी का मजाक चलता है। आज आप हमसे सवाल करने आ रहे हैं और जैसे होली नज़दीक आएगा ना तो आप ही भाभी को खोजने लगिएगा रंग लेके कि कहाँ गई।
हम्म। आपकी सोच गलत है, इसीलिए वही सोच आपने अपनी कलम के और कॉपी पे उतार दिया है।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं। क्या सोच के हम लोग मजाक करते थे एंटरटेन के लिए, अब भजन बजाएंगे।
अपनी भाभी के साथ मजाक करते थे?
हाँ हम करते हैं भाभी के साथ मजाक, क्यों नहीं करेंगे?
भाभी को माँ नहीं मानते हैं?
माँ नहीं मानते हैं।
सनातन धर्म को मानते हैं?
हाँ मानते हैं।
सनातन धर्म में भाभी को भा माना जाता है।
कैसे आप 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 माँ और भाभी में कैसे एक बार एक एक तरह से समझ सकते हैं माँ को और भाभी को?
मतलब भाभी मजाक करने की चीज है।
किससे मजाक किया जाता है?
मतलब आपके हिसाब से भाभी मजाक करने की चीज है
किससे मजाक किया जाता है? गांव में किससे मजाक करते हैं लोग? माँ से, बहन से कि भाभी से?
तो भाभी से मजाक करिएगा, अब भाभी से ही मजाक कीजिएगा, इस तरीके के अश्लील मजाक,
भाभी से ही मजाक करते हैं लोग ना, तो भाभी से ना मजाक कर। इस इस तरह का हम अश्लील मजाक कर रहे हैं, हम मजाक कर रहे हैं।
ये अश्लील नहीं है।
वो एक लड़की का फीलिंग बताया गया है गाने में, एक लड़की अपने सहेली से किस तरह से बात कर सकती है उस तरह से।
अच्छा। हम्म।
अभी तो उससे अश्लील अश्लील गाना आया है, अ, पियरी माटी से, अ, हम ढोड़ी मुदले बानी पियरी माटी से, कहाँ काहे नहीं गए आप लोग?
हम्म।
गए खेसारी लाल के पास,
हमेशा जाते हैं, हमेशा जाते हैं और सबके पास जाएँगे।
पवन सिंह जी के पास
वो खेसारी लाल यादव हो या पवन सिंह हो या कोई भी हो, जो भी अश्लील गाएगा उसके पास हम लोग जाएँगे और इसी तरीके से सवाल करेंगे।
क्यों नहीं गए? पवन पवन सिंह जी गाए थे,
अगर पवन सिंह अश्लील गाएगा तो पवन सिंह के पास भी जाएँगे।
वो गाए हुए हैं कि तारा गहिर ढोड़ी में बियर ढार दी का, वही गाए हुए हैं कि आई हो दादा ई का ढोड़ी किनार है, कहाँ उठाए हैं?
पवन सिंह पे सवाल नहीं उठता है?
जाइए तो नहीं जाइए, सवाल उठता है, आप लोग आपस में बात करते हैं, वहाँ जाइए, वहाँ जाइए, उनसे सवाल करिए कि आप
बिल्कुल सवाल उठता है पवन सिंह पे। पवन सिंह कहीं के तोप नहीं है, पवन सिंह पे सवाल उठेगा। आप अपना इल्जाम दूसरे पे मत थोपिए, अभी सवाल आपसे हो रहा है।
नहीं, हाँ तो ठीक है,
पवन सिंह खेसारी लाल कहाँ से आ गया?
बोलते हैं अश्लील है। बॉलीवुड में बढ़िया बढ़िया गाना आया है, आशिक बनाया आपने, देखे हैं आप गाने को, उसमें कितना बढ़िया सीन है, कहाँ हो रहा है?
हम्म। तो बॉलीवुड का बाइकआउट हो रहा है ना जी?
वही बॉलीवुड के बाइकाट कर रहे हैं, बिलियन में व्यूअर जा रहे हैं, ये कौन सा बाइकाट है?
अ, सड़क एक ट्रेलर था जो बॉलीवुड का बॉयकॉट किया था ना, आलिया भट्ट का ट्रेलर था तो उसको डिलीट कर दिया गया था यूट्यूब से, ठीक है?
मेरा हाँ।
अभी भी एक लाल सिंह चड्ढा करके मूवी आई है और लोगों ने उसे नहीं पसंद किया है तो उस मूवी को भी हटा दिया गया है। तो बॉयकॉट इस, इस तरीके से बॉलीवुड में फैल रहा है, अब भोजपुरी में भी बहुत जल्दी आने वाला है।
बस ये करिए आप लोग बाइकआउट करिए कि अश्लील गाने न गाएँ लोग, न बजाएँगे लोग, सैड सॉन्ग गाएँगे, लोकगीत गाएँगे, अच्छे अच्छे श्रृंगार रस के गाने होते हैं, विरह के रस के गाने होते हैं, वो लिखेंगे, वो गवाएँगे हम।
हाँ। हम्म।
अब हमारा इल्ज़ाम आ गए माइक लेके और पूछ रहे हैं सवाल कि अश्लील क्यों लिख दिए।
हम्म। हम्म।
उन लोगों से पूछिए ना जो रोज़ एक मिलियन व्यूअर दे रहे हैं यूट्यूब पे, उन लोगों से पूछिए कि पर डे जो लोग देख रहे हैं, जो लोग बजा रहे हैं, उन लोगों से।
किन लोगों से? अच्छा। मतलब सरासर गलती अब पब्लिक की है।
पब्लिक आप आप पब्लिक को क्या बोले थे कुछ देर पहले कि सब लोग अश्लील है।
क्या बोले थे? हम्म, जो देख रहा है वो अश्लील है, वो आपके गाने क्यों सुनेगा?
कैसे अश्लील है?
तो जैसा कि आपने देखा पीके आर्यन जी थे और बात मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। बोल रहे हैं कि गाएँगे तो अश्लील ही गाएँगे, छोड़ेंगे नहीं। अश्लीलता से शर्मसार कर दिया है पूरे भोजपुरी समाज को इन्होंने और बोल रहे हैं कि भाभी मेरी माँ समान नहीं है, मैं भाभी से इसी तरीके का मजाक करता हूँ। आप देख रहे थे एच भारत, मैं थी आपके साथ हिमांशी ठाकुर। बहुत बहुत धन्यवाद।